वेल्कम तो ब्लेड लेर्नर के 12 आज क्या है लेस्ट्री पढ़ने जार लेस्ट्री में क्या है कि हम पढ़ेंगे सब्सक्राइब करते हैं बेल आइकन को दबाना ना भूलें ठीक है इंडिविजन ओनर्शिप में क्या क्या आता है इंडिविजन ओनर्शिप में होसे जाते हैं प्लोट्स आता है फार्मर्स ओन लेंड आता है जो कि सरकार उसको देती है किसान उसके अपोजिट में क्या करता है उसको रेवेन्यू परवाइड करता है ठीक है तो अधर प्रोपरिट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् इंडिवेज्वल, कम्यूनिटी, नैशनल, इंटरनेशनल भी आप पे, तो यह क्या बोल रहा है? यह बोल रहा है, I am a fantastic individual, इसको सब क्यों भगा रहे है? बगा रहे है क्योंकि यह क्या बोल रहे है? कि हम कम्यूनिटी रिसोर्स को इंडिवेज्वली एकसेस करना चाहते हैं, दूसरे को नहीं एकसेस कर दें, कि सभी मिलके क्या इसको भगा दे रहा है? मार भी रहा है, National Resources क्या है? कि पूरा देश की जंता उसको यूज करती है, इंटरनेशनल पता है है, आपको इंटरनेशनल रिसोर्स है, इंटरनेशनल रिसोर्स है, ठीक है? यह आपको दिख रहा ह और उसके कैप ओखरा भी है, ठीक है, पानी हो रहा है, और सिप को ग्रेजिंग करने के लिए, ग्रेजिंग फिल्ड बेरेज में वेल भी है, यह ड्राकुला क्या बोल रहा है, इस अल माइन, यह बोल रहा है, यह बोल रहा है, लेकिन यह रॉक क्या बोल रहा है, रॉक बोल यह कहा है क्या बात करें कम्यीटी सोसेज में इसमें क्या है कि यह बोल रहा है तबसे पहला जी आयएफ देखेंगे इसमें बोल रहा है इसको सभी एक्सेसिबल कर सकते हैं तो दूसरा बोल रही है All of them क्या सारा हम बोल रहे हैं तो तीसरा जीएफ क्या बोल रहे है कि यह जो हम को दिख रहा है खेद जो है जहाँ पर हम चलाने जारे Public places में क्या है इसको सब Access कर सकते हैं बिल्कुल कर सकते हैं Gravy yard को Access कर सकते हैं देखिए graveyard ले जा रहा है Dead body को जा रहा है वहाँ पर पब्लिक पार्क को access करने के लिए सब access कर सकते हैं यह सब बास ही दे रहा है बोल रहा है जाओ जीत किया हो ठीक है और यह इसको क्या बोली यह इसको बोली all the best क्या बोली all the best लेकिन लेकिन यह क्या बोल रहा है ये इसको all the best बोल रही है लेकिन ये बंदा क्या किया जीत किया गिया खेल के ठीक है ये playground है मतलब इतना बताने है कहानी मतलब क्या था playground है picnic spot public park village ponds barrier grounds grazing ground ये सबी क्या है इसको सबी equally access कर सकते है ये हमारे community resources का part है देखिए national resources national resources में हमारे country का natural resources होता है country के पास क्या है legal power है क्या legal power है किसी भी private property को उस रास्ते से यदी कोई canal बनने जा रहा है कोई road बन रहा है कोई breeze बन रहा है यदी तो क्या कर सकता है सरकार उस property को private property को acquire कर सकता है किस लिए public good के लिए ठीक है यह natural resources में क्या क्या आता है natural national resources में क्या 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 national resources में आता है मिंडल आता है water resources आता है forest आता है wildlife आता है land आता है यह से रिस्पेक्टेड जी एफ दे रखा है मिंडल में मैंने डाल रखका यहां पे diamond इसको मिला यह लड़की गया कि water resources, पानी फे करी है, सब पे खूसी का ठीका ना नहीं है, forest में क्या मोंगली डांस कर रहा है, और साथ में बालू भी डांस कर रहा है, ठीक है, wildlife बता रहा है, ऐसे याद रखेंगे, अब इस GIF को देखेंगे, यह इंडिया का resources बोल रहा है, बहुत bigger resources है, बोले legal फेरा लगे, क्या legal फेरा लएगा, land require करने में बोलता है, how do I get them, कैसे इसको बोलें, यह तो private है, यह तो private है, लेकिन property management करने में सरकार expert है, सरकार क्या किया है, किया है, urban development authority बना रखा है, जैसे दिल्ली में DDA है, बैंगलोर भी बीडी है, बैंगलोर development authority, देली development authority, यह इसका land require रहता है, यह बताती है, सरकार को यह जगह को land require कर सकती है, सरकारी agent है, यह बोले, okay, हम इस तरीके से land require करेंगे, कोई सरकारी project के लिए, nation का, जो territorial water है, उसके वारे में discuss करेंगे, means हमारे इंडिया का map के चारो, तीन तरफ पानी है, ठीक है, यहाँ पे, कितना area का ब 12 nautical mile के पास का पानी होता है, उसको हम क्या बोलते है, territorial water, territorial water में क्या होता है, कि resources जो होता है, resources जैसे यह, उसको वहाँ पे हम कोई भी, हम resource यूज कर सकते है, हमारे इंडिया का national resources है, territorial water का resources, ठीक है, जैसे यह क्या बोल यह, बोल रहे है, 12 points, 12 points मतलब 12 nautical mile, 22 km के अंदर, यह, बोला है, ठीक है, you are in our territory, मतलब 12 nautical mile के अंदर, जो भी मिलता है, वो हमारा resources, इंडिया का national resources हो गया, तो इसमें क्या होता है, कि हम बात करते है, international resources का, international resources में क्या है, कि उसको access करने के लिए, हमको international institution से permission लेना पड़े है, क्योंकि international institution उसको regulate करती है, सारे international resources को, तो हमें पता रहना चाहिए, international resources होता क्या है, मतलब इसमें 200 number याद रखेंगे, यह GIF 200 number बता रहा है, 200 nautical mile के beyond मतलब उसके बाद, beyond मतलब बाद, उसके बाद बहला area जो होता है, उसको हम नाम दे दिये है, open resources, open resources मतलब क्या है, कि वहाँ पे उसके बाद, area के resource को use करने के लिए, हमक क्योंकि वह इसको क्या करता है, regulate करता है, उस resources को, किस resources की बाद करें, open resources, open resources क्या होता है, 200 nautical mile के बाद वाला resources जो होता है, open resources होता है, ठीक है, किस में exclusive economic zone, जिसको हम sort में EEZ भी बोलते है, ठीक है, यह diagram दे रखा है, क्योंकि चाइना का 9 dash line बहुत popular issue है, तो 9 dash line का issue जो की EEZ से related है, इसलिए मैंने यहाँ डारक है, international institution का ISA, international seabed authority है, उसका headquarter कहाँ पे है, headquarter है, जमाइका में, ठीक है, तो ऐसे हम इसको याद कर सकते हैं, मदलब यह individual country, कोई board है कि हमको access IA, किसको international resources, जो कि open resources है, तो उसको किसका permission लेना पड़ेगा, permission लेना पड़ेगा, ISA का international seabed authority, चाइना बोलता है, यह कौन होता है, हम तो इसको मानते ही नहीं है, यह Chinese क्या बोलता है, कौन होता है, कौन बोला यह, हम इसको नहीं मानते है, देखो मेरा nine dash line, कितना खुब सूरत है, ठीक है, लेकिन यह खुब सूरत काई है, तो लोगों को बेपकूब बनाड़ा, माहो बनाड़ा, island बना बना के, बना बना के, तो बोल रहा है, इसको आप Google बाबा से पूछना, या Alexa से पूछना हो, बता देगे, ठीक है, यह पूछ पूछने के understood, हाँ, समझ गए, ठीक है, आज के thought में, today's thought में क्या है, कलाम भाय को लाएं, किसको, कलाम भाय को, यह मतलब, क्या बोलें, इनके बारे में, इनके बारे मेरे पास word नहीं है, I am wordless, speechless, it means God's gift बोल सकते है, हमारे country को मिला था, APJ, अब्दुल कलाम, ठीक है, तो इ If you want to sign like a sun, first burn like a sun, यह था मेरा आज का thought, इसमें गया है, कि, देखिए, मिलका सिंग भागते भागते कहां तक पहुचा है, मिलका सिंग भागते भागते पहुचा है, लेसर नमबर 3 तक, ठीक है, अभी तो बहुत आगे भागना है, क्योंकि हमारा मंजील अभी बहुत दूर इसलिए भागते रहिए, मन लगा के पढ़ते रहिए, ठीक है, थैंक यू, all the best